हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज हम android emulator download करेंगे जो कि आपके एंड्रॉयड फ़ोन की तरह ही आपके लैपटॉप में चलेगा। तो इसे डाउनलोड करने के लिए हमें सिंपली android emulator करके आपको करना है सर्च, और सर्च करते ही जो है आपके सामने कई सारे रिजल्ट जो है क्रोम पे आ जाएगा। ठीक है, तो ये देखिए इसमें आपको बहुत सारे आपको ऑप्शन आ गया, लेकिन हम यहाँ पे ब्लू स्टार को करेंगे डाउनलोड। वैसे बहुत सारे हैं, एक्सबॉक्स है, इस तरह के बहुत सारे एप्लीकेशन अवेलेबल हैं, बट हम करेंगे ब्लू स्टार और ये बढ़िया है। तो ये देखिए आपके सामने जो है ब्लू स्टार का इंटरफेस आ गया और बहुत ही बढ़िया इंटरफेस है। इससे जो है आप अपने लैपटॉप में गेम खेल सकते हैं। तो यहाँ पे आपको करना है डाउनलोड बटन पे क्लिक, और क्लिक करते ही आपसे पूछेगा दोबारा कि क्या आप डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आपको सिंपली कर देना है यस, क्योंकि हाँ जी मेरे को तो डाउनलोड करना है। और यहाँ पे जो है आपको कुछ ऑप्शन दिया गया है बत्तीस बिट या चौंसठ बिट, तो मैं करूँगा बत्तीस बिट और उसके बाद कर देना डाउनलोडिंग। तो यहाँ पे क्लिक करते ही जो है कुछ सेकंड के अंदर जो है आपकी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। और ये देखिए आपको कर देना है सेव फाइल। ये 1.1 एम बी में सबसे पहले आपके लैपटॉप में एक फ़ाइल डाउनलोड होगी, उसके बाद जो है इसकी इंस्टॉलेशन चालू होगा, क्योंकि ये सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए किया जाता है। ठीक है, तो ये हो गया मेरे लैपटॉप में डाउनलोड। अब मैं क्या करूँगा, इसे करूँगा ओपन, और ओपन करने के लिए मैं सिंपली इस पर क्लिक कर दूंगा, या फिर मैं अपने डाउनलोडिंग बटन फाइल में जाके भी इसको वहाँ से डाउनलोड ओपन कर सकता हूँ इस एप्लीकेशन को। तो इसको ओपन करने के लिए हम सिंपली जाएंगे डाउनलोडिंग पे, दोबारा से क्लिक करते हैं और उसके बाद इस पर ओपन द फाइल क्लिक करेंगे। तो ये बार बार ये आ जा रहा है हमारे पास इसकी स्टोर, कोई बात नहीं, हम चलते हैं फाइल में, सिंपली डायरेक्टली चलते हैं अपने फ़ोन में और फाइल में। और यहाँ पे आप देख रहे हैं ब्लू स्टार इंस्टॉलर दिया हुआ है, ये मैंने दो तीन बार डाउनलोड कर लिया है तो दो तीन बार इसमें आया हुआ है। आपको इस पर करना है डबल क्लिक एक साथ, और उसके बाद जो है इसके साथ आपके सामने एक नया इंटरफेस इस तरीके का ओपन हो जाएगा और ये जो है डाउनलोडिंग आपके सामने स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले ये जो है एक्सट्रैक्ट करता है अपने फाइलों को आपके लैपटॉप के अंदर कि जो है उसको कौन-कौन से फोल्डर चाहिए, एप्लीकेशन चाहिए, जिसके अकॉर्डिंग जो है ये आपके जो है विंडो को एक एंड्रॉयड में कन्वर्ट कर दे। तो उसके लिए क्या है, इसको कई सारे फाइलें चाहिए होगी, उन सारे फाइलों को लेने के लिए इसको बहुत सारे जो है फाइल इसमें ऐड करने होंगे। तो चलिए आइए वेट करते हैं जब तक ये ओपन होता है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा आगे की प्रोसेस। आगे का प्रोसेस जो है बहुत ही ईजी और सिंपल है। इससे ये फ़र्क है, अगर आपके फ़ोन लैपटॉप का रैम ज़्यादा नहीं है तो कई बार ये हैंग कर जाता है। मेरे लैपटॉप का चार जी बी रैम है, फिर भी देखिए हल्का सा जो है ये हैंग कर रहा है, बट इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे यूज़ करना है तो मैं इसको यूज़ करूँगा ही करूँगा। ठीक है, उसके बाद बस कुछ टाइम लगेगा और उसके बाद जो है इसकी डाउनलोडिंग जो है यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है।
ये जो है आपका जो है कुछ 500 सौ एमबी का डाउनलोडिंग होनी है आपके पास, और उसके बाद ये जो है आप इसे बड़े ही ईजिली इंस्टॉल कर पाएंगे, ठीक है। तो चेक द सिस्टम रिक्वायरमेंट, और ये क्या कर रहा है, हमारे सिस्टम का रिक्वायरमेंट को चेक कर रहा है। तो इसे चेक करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, थोड़ा बहुत टाइम लगेगा आपको, बट कोई बात नहीं, हम इतना तो पेशेंस रख ही सकते हैं। उसके बाद ये ईज़िली इसमें चेक करने के बाद डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि पहले ये भी चेक करेगा कि हमारे सिस्टम के लिए ये ठीक है या नहीं है, उसमें ये चलेगा या नहीं चलेगा। उसके बाद ये आपको रिप्लाई भी करेगा उससे रिलेटेड, ठीक है। तो इसका जो है पूरा सेटअप जो है इसमें इंस्टॉल रनिंग हो चुका है, और रन होने के बाद ये जो है फाइनली फिनिश हो गया। और आप सभी देख पा रहे होंगे जो मेरे लैपटॉप में है ब्लू स्टार्क आ चुका है। अब आप जो है इसको बड़े ईजिली अपने लैपटॉप में चला सकते हैं और इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके यूजेस के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप इसको कैसे यूज़ करेंगे, कैसे उसमें अपने गेम्स को, अपने जो भी यूज़ करते हैं आप एंड्रॉयड में उन सभी को व्हाट्सअप, फेसबुक या फिर कोई भी टिकटॉक वीडियोस, ये सारे उस पर देख पाएंगे easily. So guys thank you very much watching this video. मिलते हैं नई वीडियो में ब्लू स्टार्क 4 के।